नमस्कार, आज हम Sandhi prakaran में हल संधि, जिसको हिंदी में व्यंजन संधि कहते हैं, इसके बारे में चर्चा करेंगे। संधि तीन प्रकार की होती है: अच संधि यानी स्वर संधि, हल संधि व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। हल का मतलब व्यंजन है। इसमें पहला जो सूत्र है हल संधि का, स्तोः श्चुना श्चुः। ये सूत्र कहता है कि स या त वर्ग, त वर्ग का मतलब यहाँ त, थ, द, ध, न से है, इससे पहले या बाद में श या च वर्ग कोई भी हो, इन दोनों में से श या च वर्ग में से कोई सा भी हो तो स को श और त वर्ग को च वर्ग हो जाता है। अर्थात त, थ, द, ध, न इसको च, छ, ज, झ ये हो जाता है। इसका उदाहरण है रामस्सेते। रामस्सेते का सबसे पहले हम संधि विच्छेद करेंगे तो बनेगा रामस धन शेते। यहाँ रामस में स है और इसके आगे शेते का श है, यानी स के आगे श है। अतः स्तो श्चुना श्चु सूत्र से स को श होकर रामस धन सेते बना। फिर इनको संयुक्त करने पर रामस सेते रूप सिद्ध हुआ। इस प्रकार से हम रामस सेते की रूप सिद्धि करेंगे। अगला उदाहरण है रामस चिनोती। रामस चिनोती में हम सबसे पहले इसकी संधि विच्छेद करेंगे तो बनेगा रामस धन चिनोती। रामस में स है, इसके आगे चिनोती का च है, अतः स्तो श्चुना श्चु सूत्र से स को श हो करके रामस चिनोती रूप सिद्ध होगा। अगला जो दूसरा उदाहरण हल संधि का है वो है स्टुना स्टुहु। स या त वर्ग से पहले या बाद में श या ट वर्ग कोई सा भी होगा तो स को श और त वर्ग को ट वर्ग हो जाता है। इसका उदाहरण है रामषष्ठ।
इसका संधि विच्छेद करेंगे तो होगा रामस धन षष्ठ है। यहाँ रामस में स है और इसके आगे षष्ठ का श है, षटकोण वाला श है। अतः स्टुना स्टु सूत्र से स को श होकर रामस धन षष्ठ है बनेगा। फिर इसको संयुक्त करेंगे तो रामस षष्ठ रूप सिद्ध होगा। इसी प्रकार से हम रामस टीकते रामस टीकते के का सिद्धि करने के लिए सबसे पहले हम इसकी संधि विच्छेद करेंगे तो होगा रामस धन टीकते। यहाँ रामस में स है और इसके आगे टीकते का ट है। अतः स्टुना स्टु सूत्र से रामस के स को श होकर, यानी षटकोण वाला श होकर के रामस धन टीकते बनेगा। फिर इसको संयुक्त करेंगे तो रामस टीकते रूप होगा। इसी प्रकार से पेष्टा और चक्रीन ढोक से इन उदाहरणों की सिद्धि भी हम स्टुना स्टु सूत्र के प्रयोग से करेंगे। धन्यवाद।